नमस्कार, मैं प्रभात रंजन दीन, सेंट्रल dabate में आप सबका स्वागत है। आज हम बातचीत करेंगे इसलिए कि अब जो राजनीतिक माहौल है और जो चुनावी माहौल है वह अपने पूरे परवान पर है और अब उसका वो जो है वो परवान दो क्रम के बाद खत्म हो जाएगा और 23 तारीख की प्रतीक्षा में हम सब लोग लग जाएंगे। और आज जो हम लोगों ने विचार का विषय रखा है वो रखा है कि मोदी रेस, आ, ये आ, जैसा शीर्षक से स्पष्ट है कि मोदी जी रेस में आगे निकलते चले जा रहे हैं और जो उन्होंने पूरे चुनाव का जो वैयक्तिकरण कर दिया है, एक इंडिविजुअलाइज जो पूरा चुनाव हो गया है, एक व्यक्ति के फ्रेम में पूरा भारतीय लोकतंत्र समाने की कोशिश कर रहा है और इसमें पूरा का पूरा जो भी देश के मुद्दे थे उन मुद्दों को कोई भी याद नहीं करता। मसूद मसूद अजहर एक बड़ा मुद्दा था अंतर्राष्ट्रीय इशू के लिए, अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण से, लेकिन हमारे लिए स्वास्थ्य जरूरी था, हमारा रोजगार जरूरी था, हमारा गन्ना किसान जरूरी था, हमारे लिए पानी जरूरी था, हमारे लिए स्वास्थ्य जरूरी था और इस तरह की बहुत सारी बातें हैं जो हमारे और आपके और जो हमारे वक्ता दीर्घा में है बैठे हुए लोग, उनके लिए भी वो व्यक्तिगत रूप से व्यक्त एक व्यक्ति के रूप में कंसर्न करती हैं और समाज के सामाजिकता के रूप में की दृष्टि से भी वो सरोकार से जुड़े हुए मसले हैं, लेकिन उसकी चर्चा कोई नहीं कर रहा है। तो ऐसे माहौल में, ऐसे राजनीतिक माहौल में, ऐसे गैर जिम्मेदाराना राजनीतिक माहौल में क्यों नहीं इन मुद्दों पर हम ही अपनी चिंता जाहिर कर लें और आकाश तक पहुंचा दें अपनी बात। इसलिए कि सत्ता आकाश से ज्यादा ऊपर है और सत्ता तक बात पहुंचती नहीं है जनता की। तो हम आकाश तक अपनी बात पहुंचाते हैं, प्रकृति तक अपनी बात पहुंचाते हैं और इसी जिजीविषा से, इसी इसी स्पिरिट से हम अपनी बात करते हैं और सेंट्रल dabate में कोशिश करते हैं कि कोई एक खास बात निकले जो आप तक पहुंचे और सनद रहे। अपने वक्ताओं से आपका परिचय कराते हैं। आज हमारे बीच वरिष्ठ पत्रकार अनुराग यादव जी हमारे बीच मौजूद हैं। अनुराग जी, आपका स्वागत करता हूं। हमारे बीच विवेक श्रीवास्तव जी, भाजपा नेता प्रवक्ता मौजूद हैं। विवेक जी, आपका स्वागत है। प्रितपाल सिंह जी प्रवक्ता आप मौजूद हैं हमारे बीच। प्रितपाल सिंह जी, आपका स्वागत है। गौतम राणे सागर प्रसपा प्रवक्ता नेता हमारे बीच मौजूद हैं। राणे साहब, आपका स्वागत है। और पहली बार हमारे dabate में शामिल हो रहे हैं रालोद के प्रवक्ता नेता अंकुर सक्सेना जी। अंकुर सक्सेना जी, आपका स्वागत है। और अंकुर सक्सेना जी, आप पहली बार आए हैं, लेकिन बहुत ही अच्छा लगा कि आपने कहा कि आप IndiaWatch पर dabate और अन्य कार्यक्रम सुनते रहते हैं, तो एक अच्छी बात हुई और ये भी लगा कि हमारा एक दर्शक तो है कम से कम।
अरे।
तो ये जो है अंकुर जी, जो dabate का चलन है वो मेरा बताना वो धर्म है, कर्तव्य है कि हम जो है विषय सामने रखते हैं, दो दो मिनट की, तीन तीन मिनट की अपनी राय रखते हैं सब लोग, और उस राय को फोरम पर रख के फिर हम लोग विचार करते हैं। और वक्ता दीर्घा से हमेशा ये आग्रह करते हैं कि मुझको केवल एंकर नहीं समझा जाए, मैं भी वक्ता दीर्घा का एक सदस्य हूँ और मैं भी बीच बीच में थोड़ी बहुत बातचीत में शामिल रहता हूँ। तो यह विषय मैंने रखा और अनुराग भाई, सबसे पहले मैं आप ही की तरफ आता हूँ और जैसा आपने देखा कि शीर्षक से स्पष्ट ही है कि हमारे जो सरोकार से जुड़े जुड़े हुए मुद्दे हैं, जिन सरोकारों को लेकर ही जनप्रतिनिधित्व है, उन सरोकारों को लेकर कोई चर्चा नहीं है।
जी। जी।
आप ये बताइए कि बालाकोट क्या हमारे सरोकार में है? आप ये बताइए कि क्या मसूद अजहर हमारे उन प्राथमिक सरोकारों में है? तो मुद्दे किस तरह से उठाकर बाहर ले ले जाए गए और किस तरह से एक पूरी की पूरी राजनीति जो है वो एक व्यक्तिपरक राजनीति हो गई और और कुछ भी शेष नहीं रहा। तो हमारा विषय यही है, हम आपकी राय सुनना चाहते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल, जो आपने नहीं, आपने बहुत एक तो इसको जो आपने हेडिंग दी बड़ी अच्छी दी, जो आपकी टैगलाइन कही जाएगी कि मोदी रेस में मुद्दे शेष। तो ये निश्चित बात है कि पहले तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि मुद्दे आखिर क्यों ज़रूरी हैं। एक वोटर के लिए, एक मतदाता के लिए, एक आम आदमी के लिए मुद्दों का क्या महत्व है। देखिए, ये लोकसभा चुनाव जो चल रहा है, इस समय हर पार्टी, हर दल और हर नेता का कर्तव्य है कि वो ये बताए कि अगर उसकी पार्टी सत्ता में आती है तो वो जो मूलभूत ज़रूरतें हैं, जो समस्याएं हैं आम आदमी की, उनको वो कैसे हल करेगा, उसको लेकर उसकी क्या विचारधारा है, क्या पॉलिसी है और उस पर वो क्या सोच रहा है। खास तौर से वो पार्टी जो सत्ता में है उसको जरूर ये बताना होगा कि जो मूल समस्याएं रही हैं और जिसको लेके जो उसने अपने घोषणा पत्र में जिन चीज़ों को शामिल किया था, आज पाँच साल बीत जाने के बाद उन कितनी समस्याओं को वो हल कर पाए या कितनी समस्याओं पर उन्होंने बहुत सीरियसली वर्क किया। हो सकता है बहुत कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं कि उनको और वक्त चाहिए होता है, लेकिन एक प्रयास देखा जाता है कि आपका कितना सफल प्रयास रहा। तो निश्चित तौर पर इन पर बात होनी चाहिए थी, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि अब बिल्कुल बात मूल मुद्दों से हटकर एक व्यक्ति पर केंद्रित हो गई और पूरी जो आ, आप देखिए चुनाव जो है वो एक व्यक्ति पर केंद्रित होकर लड़ा जा रहा है और बार-बार मूल मुद्दों से बात को फिर वहीं पर ले आया जाता है। तो इसका कारण, जो सबसे बड़ा कारण यह है कि जब हम किसी मुद्दे पर हम जो हमारी प्राथमिकताएं थी उन पर हम काम नहीं कर पाए या उस पर हमारी नीति स्पष्ट नहीं है, तो हम हमेशा मुद्दों से भागते हैं, समस्याओं से भागते हैं।
बहुत सही है।
ठीक, अब 2014 का अगर हम घोषणा पत्र बीजेपी का उठाकर देखें तो उनमें जितनी बातें इन्होंने शामिल की थी, आज भी कमोबेश सारी जो घोषणा पत्र में इनके पॉइंट शामिल थे वो आज लगभग वहीं पर पड़े हुए हैं।
बहुत बहुत सही बात। हम्म।
आप अगर राम मंदिर से शुरू करें, धारा 370 की बात करें, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा, और मैं खासकर इस पॉइंट को इसलिए भी कह रहा हूं कि अभी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के अमित शाह, वो इस पर फिर दोबारा से बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि अब की आप हमारी सरकार बनवा दीजिए और मैं धारा 370 हटा दूंगा। भाई 2014 में भी आपने यही बात कही थी, तो पांच साल क्या पर्याप्त तो नहीं थे? और अब ये जो पांच साल मिल जाएंगे इस पे आप क्या कर लेंगे? तो कुछ इन चीजों को जो खासकर जो पार्टी सत्ता में है वो किस तरीके से हमारे साथ वादे करके हमको हमारे साथ छलावा कर रही है, इसको भी समझने की जरूरत है। दूसरी जो हमारी विपक्ष की पार्टियां हैं वो उनके उनकी क्या नीति है इन समस्याओं पर और इन मुद्दों पर, उनकी क्या अपनी स्ट्रेटजी होगी।
जी।
अगर कल को उनको सरकार बनाने को का अवसर मिलता है तो वो इस पर कैसे काम करेंगी, इनको भी जानने और समझने की भी जरूरत है।
जी।
और वो कैसे एक पार्टी की वजह से ये पूरा चुनाव व्यक्ति केंद्रित होता जा रहा है और इतनी विपक्षी पार्टियां मिलकर चुनावी मुद्दों पर जो खास मुद्दे हैं उन पर चर्चा तक नहीं कर पा रही, ये बड़ा विषय है।
बहुत बड़ा विषय है।
तो ये कहीं ना कहीं जिम्मेदारी विपक्ष की भी बनती है, केवल सत्ता पक्ष की नहीं है।
बिल्कुल अनुराग जी, अनुराग जी बहुत बहुत अच्छी अच्छी बातें आपने कही हैं और इन पर इन पर शायद पूरा डिबेट खड़ा होगा। मैं विवेक जी आपकी तरफ हूँ, आपने ये बात सुनी है और चूंकि आप सत्ता पक्ष को प्रतिनिधित्व दे रहे हैं तो इसलिए आपसे अपेक्षा है कि आप सत्ता पक्ष की राय, आपकी सत्ताधारी पार्टी की राय और आपकी अपनी व्यक्तिगत राय इस पे क्या है।
आदरणीय प्रभात जी, जो आपका विषय मोदी रेस मुद्दे शेष, मैं आपकी पहली लाइन से तो सहमत हूँ। मोदी जी रेस में हमेशा रहते हैं, यहाँ तक कि वो हवाई जहाज की सीढ़ियाँ,
जो आपको सूट जो आपको सूट कर रहा है वहां पर आप सहमत हैं और जो आपको सूट नहीं कर रहा उस पर सहमत नहीं है। खैर आगे आगे
यहाँ तक कि वो हवाई जहाज की सीढ़ियाँ भी दौड़ के चढ़ते हैं, ये देखा दुनिया ने।
ठीक बात है।
और हिंदुस्तान को आगे ले जाने की उनमें इतनी जल्दी है, वो चाहते हैं कि इसको हम अपना काम कितने जल्दी निपटा दें। वो व्यक्ति तीन से चार घंटे ही केवल सोते हैं, बाकी दिन वो देश की सेवा में ही अपने आप को समर्पित करते हैं, काम ही निपटाते हैं। अब रही बात मुद्दे शेष, अभी अरविंद जी ने जैसा कहा कि तमाम मुद्दे ऐसे हमारे अनुराग जी ने जैसा हमारे घोषणा पत्र में 2014 में तो इसमें भी विद्यमान है, ये वही मुद्दे हैं जिनको हम किन्हीं कारणों से हल नहीं कर सके।
अनुराग जी ने हम्म
जैसे राम जन्मभूमि का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के नाते, 370 का मुद्दा, पैंतीस ए का मुद्दा भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। ऐसे तमाम इशू जो किन्हीं कारणों से अटक गए।
मैंने ऐसे ऐसे मुद्दे जिन पर आप कुछ नहीं करते उनको सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचाने की व्यवस्था कर देते हैं और दलित एक्ट पर अध्यादेश जरूर ले आते हैं।
नहीं, देखिए उनको देखिए जिन जिन विषयों
वो भी दो बार,
हैं?
पे हमें विपक्ष का
दो बार।
हाँ
समर्थन मिल, मिला हमने उस पर काम किया, क्योंकि राज्यसभा में हमारा बहुमत नहीं था।
हम्म
अब हमें लगता है कि हमारा राज्यसभा में भी इस बार बहुमत होगा और 2020 तक की डेडलाइन हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने दी है जम्मू कश्मीर के तीन सौ सत्तर पैंतीस के विषय पे, ये दोनों निपटेंगे। और जम्मू कश्मीर जिस तरह से भारत का अविभाज्य अंग है, वहाँ पे आवागमन सुविधा होगी, लोग बाग आराम से जा कर के वहाँ ज़मीन खरीद सकेंगे, ऐसी हमारी अपेक्षा है।
बड़ा अच्छा सपना है भाई ये, अगर अगर हो जाए तो वाकई बहुत अच्छी बात है, लेकिन लेकिन चूंकि पाँच साल नहीं हो पाया इसलिए कोई उम्मीद नहीं दिखाई पड़ती।
जी, ये होगा, ये सं, ये सपना नहीं संकल्प है, ये संकल्प है।
अच्छा, लेकिन आपकी आपकी जो केंद्रीय राय है वो आ गई है और विवेक जी हम लोग फिर आते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल
अंकुर जी आपके पास हूँ।
जी आ, सबसे पहले मैं IndiaWatch और प्रभात जी आपका विशेष धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने राष्ट्रीय लोकदल को अपने मंच पे स्थान दिया आज की dabate में। और सबसे बड़ी बात है, मोदी जी आगे और टीम पीछे, इस तरीके की कोई भी बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की एक रणनीति होती है और इनकी वो रणनीति ये है कि ये मैदान में बॉल को उछालते हैं और बाकी जितने भी दल हैं जनरली वो इस चीज़ को पहचान नहीं पाते, उसी बॉल के पीछे भागने लगते हैं। भारतीय जनता पार्टी इस बार क्या कर रही है, जब भारतीय जनता पार्टी ने ये देखा कि वर्तमान समय में उसके पास जनता को गिनाने के लिए कोई काम नहीं है, तो उसने क्या किया, उसने कश्मीर मुद्दा उठा दिया, उसने पुलवामा मुद्दा उठा दिया, आपने राम मंदिर लास्ट के फेजेस में उठाने लगे हैं आपके प्रवक्ता महोदय। तो सबसे बड़ी चीज है कि जनता को आप ये बताइए, आपने देश को रोजगार कितना दिया। जनता हमारे यहाँ की रोजगार अगर मिल जाएगा तो आधे से ज्यादा समस्याएं तो हमारे यहाँ ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएंगी। रोजगार के मुद्दे पे आपको बता दूं, हमारी 130 करोड़ की पॉपुलेशन में मात्र हमारे हिंदुस्तान में 2.15 करोड़ गवर्नमेंट जॉब है। आप ये कहते हैं हमने 2 करोड़ लोगों को रोजगार दिया। अगर आपने 2 करोड़ लोगों को रोजगार दिया तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2019 तक आपके तो जॉब में लगातार बढ़ोतरी होनी चाहिए। 2014 से 2019 तक 2.15 करोड़ में भी अगर हम कांग्रेस की बात कर लें, वो कहते हैं 27 लाख लोगों को हम न्याय योजना, 27 लाख लोगों को हम जॉब में भर्ती करेंगे, वैकेंसी खाली है आईएएस लेवल से लेकर ग्राम पंचायत तक में। तो अगर हम आपकी बात को फॉलो करते हैं तो 27 लाख उसमें खाली वैकेंसी है, तो 2 करोड़ 15 लाख में अगर आप 27 लाख का आंकड़ा घटा देते हैं तो 1.82% के करीब होता है। आज की डेट में भारत की जनता के पास बेरोजगारी की ये स्थिति है कि सरकारी नौकरियों की अगर आप बात कर लें तो आज की तारीख में केवल 1.5% पॉपुलेशन हमारी जो है, वो भी मैं ज्यादा बता रहा हूं, उससे नीचे की पॉपुलेशन जॉब में है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर हम आपकी 2.15 करोड़ के आंकड़े को भी ले लेते हैं तो बाकी की हमारी जनता बेरोजगार है, कि स्वावलंबी है, किसी ना किसी रोजगार के आधार पे, जो विकेंद्रित क्षेत्र हैं उनके आधार पे वो काम कर रही है, अपनी आजीविका का पालन पोषण कर रही। पर नहीं, भारतीय जनता पार्टी के लिए ये मुद्दा नहीं है बेरोजगारी। भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या मुद्दा है, 2019 में आप हमारी पुनः सरकार बनाइए, तो जो 2014 से लेकर 18 तक हमने गुफ्तगू की है महबूबा मुफ्ती जी से, उस गुफ्तगू के आधार पे हम 35 ए और 370 भूल जाएंगे और अगली बार फिर हम आपको बनवाएंगे।
बिल्कुल ठीक बात है अंकुर जी, आपकी केंद्रीय राय आ गई है। और विवेक जी आप कुछ बोलना चाह रहे थे, लेकिन हम दो वक्ताओं का आ जाता है उसके बाद हम आपकी तरफ आते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
राणे साहब नहीं, हम पहले प्रितपाल जी से सुनते हैं और उसके बाद आखिर में राणे साहब आपकी तरफ आएंगे। प्रितपाल जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जो जो बातें कही हैं,
और ये भी ये भी सॉरी मैं बीच में रोक रहा हूँ एक क्षण के लिए, लेकिन ये भी प्रितपाल जी और आपके आपके हवाले से मैं सब लोगों को कह दूं कि ये जो कांग्रेस के नेता और कांग्रेस के जो वो सैम पित्रोदा का जो बयान आया सिखों को, सिख दंगों को लेकर, ये बहुत ही दुखद है और ये जो है दुखद और हास्यास्पद है, क्योंकि आप जो बात कहते हैं उसकी क्या तासीर होगी, उसका क्या असर होगा, इसको सोच समझकर इतने बड़े और कद्दावर लोगों को ठीक तरीके से बोलना चाहिए। और इसीलिए खास तौर पे ये भी एक चर्चा का मुद्दा है। और प्रितपाल जी, आपको इस वजह से भी मैंने खास तौर पे आग्रह किया था कि आप आज के डिबेट में रहें और हम लोग आ, आपके जरिए ये जो सिख राइट का इशू है, ये बहुत ही बड़ा एक हिंदुस्तान के इतिहास पर कालिख की तरह है और इस पर हम लोग अपने थोड़े विचार इस पर व्यक्त करेंगे।
मैं बहुत धन्य मैं धन्यवाद देना चाहूँगा आपको प्रभात जी।
प्रितपाल जी।
मैं मिड की आपकी डिबेट पे था तो आपने कहा शाम को आइए, इस पर जरूर चर्चा की जाएगी। देखिए ऐसा है कि इस समय हम लोग चूँकि इसी पे कर लें, उस पर आगे चल के उस पर रख लेंगे बात अपनी।
जी जी जी।
आ, मोदी जी ने जो भी अभी बातें की, जो रेस की बात, अभी विवेक जी ने कहा हमेशा रेस में रहते हैं, तो दो राह नहीं है। उन्होंने बाकी तीन साल जो थे वो रेस का ही काम किया, बहत्तर यात्राएं बाहर की की, अलग अलग देशों में गए और वहाँ से क्या आया ये जग जाहिर है, अभी तक कोई जो कहते थे अभी तक उतर के देश के अंदर नहीं दिखा। मंच से जो भी बात ये कहते हैं वो हमेशा ही उनके जो कही हुए वक्तव्य है वो विवाद के स्तर पे ही उतर जाते हैं। वो election कमीशन ने नौ बार उनको क्लीन चिट भी दे दी, ये भी देश देख रहा है। बात यहाँ पे ये आ रही है कि जो अनुराग जी ने अभी कहा बात को, मैं इनका बहुत समर्थन करता हूँ। उन्होंने पूरी मेरी बातों को, जो हमारी विपक्ष की चिंताएं हैं उसको एकदम रख दिया सामने इन्होंने, और उनको डिफाइन करने का काम इन्होंने किया। इन्होंने कहा रेस में तो रहते हैं मगर मुद्दे नहीं है। तो मुद्दे, आप चुनाव लड़ रहे हैं साहब, आप 2014 में जो जो बातें करके आए थे उसका आप तो कम से कम आकलन करवा दीजिए लोगों को। आप 2019 में फिर कह रहे हैं मुझको एक मौका दे दो। 2014 जीतने के बाद 2022 का आप लोगों को सपना दिखाते थे कि 2022 में हम जो किसानों की आय हो डबल हो जाएगी और हमारे बेरोजगारी पूरे देश से खत्म। बेरोजगारी सर कहाँ खत्म हो गई? बीएसएनएल को चौपट कर दिया आपने, एचएएल को एक टांग पे खड़ा कर दिया आपने, जो एचएएल को देना चाहिए वो आपने दूसरे को दे दिया, जो देश की हमारी कंपनियों को बढ़ाना चाहिए था वो आपने आगे को दे दिया। इंडिया साइन एकदम ही खत्म हो गया। आप क्या देश को देना चाह रहे हैं? देश को भ्रमित करके वोट लेना चाह रहे हैं? ये सर ऐसा नहीं होने वाला। देश अब मूर्ख नहीं बनने वाला है। देश अपनी मुद्दों की बात कर रहा है, अपनी जरूरतों की बात कर रहा है। दो जरूरतों की, अब मुझको भूख लगी हो, मेरी माँ मुझको खाने की जगह मुझको स्टोरी कहानी सुनाने लगे तो वो एक कहानी सुन के मैं छुप रहा हूँ, दूसरे तीसरे माँ खाने के तो दो, भूख लगी हुई है। तो अब देश आपसे चाह रहा खाना, आपसे चाह रहा अपनी नौकरियां, अब किसान चाह रहा है कि हमारी जो जो बुआई है उसके ऊपर हमको पैसा मिल जाए, बेरोजगार चाह रहा हमको नौकरियां मिल जाए। अब उनको कह रहे हो भैया सब घूम घूम जाओ, आटा ये गूंथो राम मंदिर का 370 का गूंथ लो, 3500 का गूंथ लो। आप किस बिहार पे ये कह रहे हैं कि राज्यसभा में आपका पावर बढ़ने वाला है? पांच राज्यों में अभी तो आप हारे हैं, पंजाब में आपको कोई जानता नहीं, बंगाल में आपकी कोई पकड़ नहीं है, तो आप तो पीछे हो रहे हैं सर। आप एक आगे कहाँ जा रहे हैं, लोगों को सपना दिखा रहे हैं कि 370 और 35 को हम बहाल कर देंगे, तो ये सिर्फ मुख बनाने वाली बात है और आगे कुछ नहीं।
खत्म कर देंगे।
चलिए सर, आते हैं आते हैं इस पर। प्रितपाल जी, सिखों वाले इशू पर भी हम लोग आएंगे इसके बाद।
हाँ, इधर।
और राणे साहब आपके पास हैं।
प्रभात जी, बड़ा बेहतर इशू है मो-, मोदी रेस इशू रेस्ट,
हम्म
और इस पर जिस तरह से हम लोग बात कर रहे हैं, बड़ा अभी उस पर बात हो रही थी, हमारे विवेक भाई भी कह रहे थे कि मोदी जी हमेशा रेस में ही बने रहते हैं। तो आपने देखा होगा एक क्रिकेट मैच होता है जिसमें तीन फॉर्मेट चलते हैं, एक टी ट्वेंटी होता है, दूसरा वनडे कहते हैं और तीसरा होता है टेस्ट मैच। तो आजकल वनडे में रिजल्ट निकालने के लिए और टी ट्वेंटी में रिजल्ट निकालने के लिए वाइड बॉल का प्रोसीजर है कि आप उससे बाहर जाएंगे तो वाइड बॉल हो जाएगा, आप पेनलाइज किए जाएंगे, एक रन आपको देना पड़ेगा।
हम्म
तो इसलिए लोग वाइड बॉल फेंकने की कोशिश नहीं करते। लेकिन टेस्ट मैच में जो टीम लास्ट में फील्डिंग कर रही होती है और उसके रन कम हो, विपक्षी के विकेट ज़्यादा रह जाएं, तो वो निगेटिव बॉलिंग करती है, मतलब पिच के बाहर बॉलिंग करती है।
हम्म
और इसलिए पिच के बाहर बॉलिंग करती है कि बैट्समैन उस पर हिट ना कर पाए। तो आज भी ठीक उसी परिदृश्य पे इस देश को ले जाया जा रहा है। जब कोई पार्टी ये कहे कि हम इस देश में कांग्रेस को ख़त्म करना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये होता है वो कांग्रेस को नहीं ख़त्म करना चाहता, वो इस देश से लोकतंत्र ख़त्म करके ऑटोक्रेसी और मोबे मोबोक्रेसी लाना चाहता है। ये सबसे बड़ा गेम, बड़ा, सबसे बड़ा खतरनाक है, ये ऑटोक्रेसी लाने की बात है। उस ऑटोक्रेसी को लाने की प्रोसीजर अडॉप्ट किए जा रहे हैं जो अमेरिका, अमेरिका में जो चुनाव चलता है। जैसे ये कहते हैं कि मोदी, मोदी फिगर नहीं, हमारे यहाँ जो चुनाव की प्रक्रिया है वो प्राइम मिनिस्टर कोई हमारा आम पब्लिक इस सफरेज में जो हमारे यहाँ एडल्ट फ्रेंचाइज है, एडल्ट फ्रेंचाइज कभी भी प्रधानमंत्री को नहीं चुनती है, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनती है और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की जिम्मेदारी होती है वो अपना नेता चुने। और डायरेक्ट जब ये कहा जाए कि मोदी को कीजिए तो इसका मतलब ये है कि वो लोकतंत्र की हत्या करने के प्रयास हैं और ये कभी भी उस मुद्दे पे लाया नहीं जा रहा, क्योंकि जो 2014 में मैनिफेस्टो थे बीजेपी के, करीब करीब शब्दों को बदल करके या ये कहा जाए कि पर्यायवाची शब्दों को ला करके 2009 में कांग्रेस को जो मैनिफेस्टो थे सेम वही मैनिफेस्टो 2014 में बीजेपी के थे, केवल शब्दों को बदला गया था। जैसे प्लानिंग कमीशन है तो नीति आयोग हो जाएगा, तो इस तरह से सारी चीज़ें लाई गई। और सबसे बड़ा जो यहाँ ये हो रहा है कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो पूरी तरह से ख़त्म किए जा रहे हैं। और देखा जाए तो आज इकतालीस यूनिवर्सिटी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, उस इकतालीस यूनिवर्सिटीज़ में करीब 6000 पद ऐसे खाली पड़े हैं, 6000 पद खाली पड़े हैं। अब आप ये समझिए, जहाँ टीचर ही नहीं होंगे यूनिवर्सिटी में, वहाँ अध्ययन करने वाले बच्चों का क्या हश्र होगा। आप बढ़ा तो पाए नहीं, पोस्टिंग भी नहीं कर पाए, वो तो बड़ी मुश्किल से अभी सुप्रीम कोर्ट में तेईस आज के अपॉइंटमेंट के बाद, चार अपॉइंटमेंट के बाद इकतीस हो पाए हैं, जो उनकी कैपेसिटी है वो हो पाए। कभी इस बात पे प्रयास नहीं किया गया, हमेशा प्रयास ये किया गया कि कब मुद्दों से भटकाए जाएं। मुद्दे इतने इतने ज़रूरी हैं इस देश में कि आप ये देखिए, रोहित वेमुला जैसे व्यक्ति छात्र की, जो इतना प्रतिभावान छात्र था, उसकी हत्या क्यों हुई?
राणे साहब, एक मिनट के लिए रोकूंगा, एक ब्रेक का समय हो गया है और हम लोगों के केंद्रीय विचार में ही ये टाइम ब्रेक का आ गया है, तो एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, जल्दी मिलते हैं आपसे। नमस्कार, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं मोदी रेस और मुद्दे शेष, और हमारे जितने भी हमारे जो मानद वक्तागण हैं उनकी केंद्रीय राय आ गई है और ये जो है अब ये डिबेट में विषय खुलकर सामने आ गया है और हम लोग इस विषय पर बातचीत करेंगे। जिसको भी जो कहना हो वो अपना इशारा करे और वो अपनी बात कहे। हम लोग शोर शराबा से बचें और जो फैशन है दूसरे चैनल का उससे बचें। अब विवेक जी, आप बहुत देर से इशारा कर रहे थे, आप कुछ कहना चाहते हैं, आप कुछ कहें, उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
देखिए, जिन मुद्दों की भी राणा साहब बात कर रहे थे, लोकतंत्र की हत्या बता रहे थे, मोदी जी कहीं ना कहीं आज उनकी स्वीकारता इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि वो एक ब्रांड बन चुके हैं। पूरी जनता ने पूरा विश्व उनकी ओर देख रहा है और इनको एक नामदार परिवार के युवराज की राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने में लोकतंत्र की हत्या नजर नहीं आती। कांग्रेस मुक्त भारत में इन्हें लोकतंत्र की हत्या दिखाई देती। इनका दृष्टिदोष देख लीजिए, ये स्वयं वंशवाद की पोषक पार्टी के यहाँ पैरोकार होकर के बैठे हैं। इन जिस पार्टी के आज यहाँ प्रवक्ता के हैसियत से बैठे हैं शिवपाल जी की, शिवपाल जी ने देश के युवाओं के साथ कितना बड़ा धोखा किया।
पहले कहा कि हम समाजवादी पार्टी के खिलाफ लड़ेंगे। चुनाव आते आते भतीजे के खिलाफ प्रत्याशी नहीं, बहू के खिलाफ प्रत्याशी नहीं, भैया के खिलाफ प्रत्याशी नहीं, जा करके केवल राम गोपाल के लड़के से लड़ करके पटदारी का झगड़ा बना करके पार्टी को उन्होंने रख दिया।
अभी आता हूँ राणा साहब आऊँगा।
ये ये घर परिवार के झगड़े में पूरे प्रदेश को को फंसाने वाले ये लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए। कांग्रेस करप्शन का दूसरा नाम हो गई है। हम उस कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में एक भी आरोप नहीं है। हमने पाँच साल आरोप मुक्त, घोटाला मुक्त सरकार दी है और सबका साथ सबका विकास किया है। मोदी जी जिस दिन से प्रधानमंत्री पद की शपथ लिए, समाज के हर तबके के लिए हमने काम किया। शौचालय गरीबों के घर में बना, अमीरों घर में नहीं बना। जिन जिन प्राइमरी विद्यालयों में शौचालय बनाया गया, उन प्राइमरी विद्यालयों में अमीरों बच्चे नहीं पढ़ते।
ठीक है, वो अलग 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 वो तो ठीक बात है आप जो कह रहे हैं। अनुराग जी कुछ कहना चाह रहे थे आप?
जी, हम विवेक जी की बात पे एक सवाल है मेरा। अभी विवेक जी ने कहा कि मोदी जी एक ब्रांड बन गए हैं। मोदी जी आज ऐसे ब्रांड बन गए हैं कि हमारे देश का प्रधानमंत्री किसी राज्य के मुख्यमंत्री को फ़ोन करता है और एक नहीं दो दो बार करता है, और वो मुख्यमंत्री की इतनी ज़रूरत कि वो ना तो फ़ोन उठाता है और ना पलट के जवाब देता है। तो आप सोचिए ये कितने बड़े ब्रांड बन गए हैं।
ये उस मुख्यमंत्री की हठधर्मता है।
ये
ये इससे इससे आप प्रधानमंत्री के को, को नहीं कह सकते। ये उस मुख्यमंत्री की बदतमीजी है, उसकी हठधर्मता है।
नहीं
इसको ये लोकतंत्र की हत्या है, ये भारतीय संघवाद पे हमला है।
विवेक जी इस चीज को समझिए, विवेक जी इस चीज को समझिए, ये चुनाव के पांच चरण बीतने के बाद प्रधानमंत्री इस स्तर पर आ गए हैं कि वो एक मुख्यमंत्री को फोन कर रहे हैं, दो दो बार मुख्यमंत्री फोन नहीं हटा रहा, क्योंकि मुख्यमंत्री अब आपका स्तर समझ गया है।
इसका चुनाव आने पर माकूल जवाब दिया जाएगा। चुनाव बीतने पे इसका माकूल जवाब दिया जाएगा। मुख्य प्रधानमंत्री ने
अब आपका स्तर समझ गया कि अगले दो चरणों में क्या होने जा रहा है, उसकी संकेत उसे मिल चुके हैं और वो समझ रहा है कि आप किस लिए फोन कर रहे हैं उसे।
मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री नहीं समझा अरविंद जी। अरविंद जी मुख्यमंत्री, अरविंद जी
असलियत ये है जो आप
ठीक बात है।
मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री अपनी अपनी हैसियत को नहीं समझ पा
बताना नहीं चाह रहे हैं। तो ये
अच्छा मैं सुनिए विवेक जी, नहीं वो वो ठीक बात है, आप आप नहीं वो ठीक बात है, आप अपने तरीके आप अपने राजनीतिक एंगल से देखेंगे, लेकिन उसका एक सामाजिक एंगल भी है और एक पॉलिटिकल जो राजनीतिक एंगल है।
रहा है। ये भारतीय संघवाद के ढांचे पर हमला है, ये लोकतंत्र की हत्या है। किसी भी सूरत में मुख्यमंत्री के द्वारा प्रधानमंत्री के
लेकिन
आज
फोन को अटेंड न किया जाना ये भारतीय संघ के नियमों के खिलाफ है।
नहीं, ये मैं ये मैं मानता हूं, ये अनुराग जी भी <coughs> नहीं नहीं अनुराग जी
आप इसको प्रोत्साहन नहीं दे सकते।
देखिए, जो
अनुराग जी भी ये नहीं प्रोत्साहन नहीं दे रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं, वो इस पर तकलीफ जता रहे हैं कि आप जो कह रहे हैं
आप उसको ब्रांड बता रहे हैं, आप किस
बिल्कुल ब्रांड है।
<coughs> कि ये
आज पूरा पूरा विश्व जिस जिसकी उंगली
देखिए प्रधानमंत्री
नहीं तो आगे देखिए
देख रहा है नरेंद्र मोदी जी
हमारे देश का
वो
की तरफ।
प्रधानमंत्री बड़े
बात नहीं, नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट सुनिए, अरे एक मिनट एक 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 मिनट पहले, एक मिनट पहले सुनिए, एक मिनट सुनिए, यहां आक्रोश में और तेवर में बात करने की जरूरत नहीं, सुनिए तो पहले, हम वो दूसरी बात कह रहे हैं, दूसरी बात कह रहे हैं, अरे भाई एक मिनट पहले सुनिए ना,
आप भारतीय लोकतंत्र की मूल भावना से विपरीत आचरण है मुख्यमंत्री का। नहीं नहीं नहीं, आदरणीय प्रभात जी, जिस ममता बनर्जी के आचरण को ये बता रहे हैं, ये भारतीय संघवाद की भावना के विपरीत आचरण है।
वो बात नहीं, वो बात नहीं है, आप आप ठीक तरीके से इंटर एक मिनट रुकिए पहले, एक मिनट रुक जाइए।
इसके इसके कंडेम
आप ठीक तरीके से इंटरप्रिटेशन नहीं कर रहे हैं। वो उनकी जो चिंता है वो एक गहरी चिंता है। आप ये समझिए कि ये जो है ठीक है कि डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी का कोई नाजायज फायदा थोड़ी कोई उठाएगा।
ठीक है?
अब एक मिनट मेरी मेरी बात सुन लीजिए कि अगर कोई प्रधानमंत्री, जैसे मान लीजिए कि ये सर्वथा निंदनीय है कि कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री को चोर बोले, ये सर्वथा निंदनीय है।
जी जी। जी।
इसकी कोई भी जो भी सेन व्यक्ति होगा उसको वो उसकी तो प्रशंसा करेगा नहीं।
जी।
दूसरी बात यह है कि कोई मुख्यमंत्री अगर प्रधानमंत्री के फोन को अटेंड नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये कि घनघोर ये मर्यादाहीनता है। लेकिन उनकी क्या चिंता है, और जिस चिंता चिंता में हम साझा हैं कि उनकी चिंता ये है कि प्रधानमंत्री की एक तरफ आप कह रहे हैं ब्रांडिंग हो रही है, और एक तरफ प्रधानमंत्री की इतनी भी एक जो एक जो हनक कह लें, वो लोकतांत्रिक हनक, वो नहीं, वो ऑटोक्रेटिक हनक नहीं, एक प्रधानमंत्री की जो अपनी एक हनक होनी चाहिए कि मुख्यमंत्री फोन उठाए, तो वो फोन नहीं उठा रहा।
जी। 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 एक मिनट सर, हमें भी पूरा कर लेने दीजिए।
जी
फनी तूफान से दो प्रदेश भारत के आहत हुए, पहला उड़ीसा, दूसरा पश्चिम बंगाल। प्रधानमंत्री जी उड़ीसा गए, वहाँ के मुख्यमंत्री ने पूरा कोऑपरेट किया, उनको राहत पैकेज मिला, जो जो रिक्वायरमेंट थी वो पूरी की गई। एक प्रदेश के मुख्यमंत्री ने फोन नहीं उठाया, समानहीनता कायम की, नुकसान किसका हुआ? उस प्रदेश की जनता का हुआ, उससे पीड़ित लोगों का हुआ। अगर आपका अहम आपके प्रदेश की जनता के आड़े आता है तो आपको शर्म से डूब मरना चाहिए।
ठीक बात है ये। हाँ अनुराग जी कुछ कह रहे थे।
हाँ विवेक जी, ये जो बात को आप हमारी गलत अर्थ से समझ रहे तो बहुत अच्छा किया आपने ये बिल्कुल शुरुआत से ले लिया।
हाँ आ रहे हैं राणे साहब,
आप ये बताइए, इससे पहले कब ऐसा हुआ कि कहीं भूचाल आया हो, कहीं बाढ़ आई हो, कहीं भूकंप आया हो? होता क्या है अमूमन जो भारत में होता है, किसी राज्य में कुछ ऐसी घटना होती है तो मुख्यमंत्री बेचारा वहाँ का सारी स्थितियों का जायजा लेता है। इसके बाद वो दिल्ली जाके प्रधानमंत्री के आगे गिड़गिड़ाता है, रोता है कि साहब कुछ हमें देखिए, चलिए राहत कार्य हम के लिए हमें कुछ दे दीजिए।
रात का ये करिए।
प्रधानमंत्री बड़े मान मनौवल के बाद आते हैं और फिर वो राज्य का दौरा करते हैं और फिर वो थोड़ा बहुत जो कुछ यहाँ जो आप जिस घटना का जिक्र कर रहे हैं, पहली बार ऐसा नजर आया कि मुख्यमंत्री ने तो अभी डिमांड भी नहीं की, प्रधानमंत्री स्वयं उस राज्य में आ जाते हैं और उस राज्य में आके मुख्यमंत्री से कहते हैं आइए हेलीकॉप्टर में हमारे साथ जहाज में बैठिए और मैं दौरा करता हूं।
आ रहा हूँ प्रतिपाल जी।
और दौरा खत्म होने के बाद दिल्ली पहुंचते नहीं, शाम को एक हजार करोड़ का पैकेज उस राज्य को आ जाता है। एक चीज उसी क्रम में दूसरे मुख्यमंत्री को फोन जा रहा है, दूसरा मुख्यमंत्री फोन नहीं उठा रहा है। मैं इस घटना को इसलिए कोट कर रहा हूं क्योंकि ये जो दो चरण बाकी है, पांच चरण जो हो गए, जो मीडिया रिपोर्ट्स मिल रही, जो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स हैं, जो इंटरनल सर्वे पॉलिटिकल पार्टीज के हैं, वो क्या कह रहे हैं, ये उसका कहीं संकेत है। ये संकेत इस बात का भी सुन लीजिए, सुन लीजिए मेरी बात।
अनुराग जी,
अरे
ए,
अनुराग जी आप वरिष्ठ
मैं
एक मिनट आप अपनी बात कहिएगा, एक मिनट के लिए ये बात
पत्रकार हैं।
मैं अपनी बात पूरी कर लूं फिर इसके बाद कहिए।
आ जाए। हाँ ठीक बात।
मेरा कहने का जो एंगल है उसको आप समझिए। मेरा कहने का मतलब ये था कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री ममता बनर्जी समझ रही थी कि आप प्रधानमंत्री किस लिए मुझे फोन कर रहे हैं, उनका आगे का क्या मकसद है। जो अभी तक तनातनी रही वो तनातनी इतनी नरमी में कैसे कन्वर्ट हो रही है, ये कहीं ना कहीं पांच फेजों के जो संकेत है, चुनावी संकेत, वो इशारा कर रहे हैं।
ठीक ठीक बात है। विवेक जी कुछ आप कहना चाहेंगे इस पर?
अनुराग जी, अनुराग जी, मैं आपको फिर स्पष्ट कर दूं, भारतीय लोकतंत्र का ढांचा, भारत एक संघों का देश है और ये संघ के ऊपर ही प्रधानमंत्री की स्थिति होती है।
मैं आ रहा हूं अभी।
उसी में तो हमने बताया कि मुख्यमंत्री की क्या हालत होती है, कैसे वो मांगता है पैकेज।
मैं आपको स्पष्ट, मैं आपको, मैं आपको, मैं, मैं आपको, मैं आपको स्पष्ट कर दूं, अगर मोदी जी स्वयं जा रहे हैं, कह रहे हैं कि उनकी
हाँ विवेक जी जल्दी जल्दी करिएगा।
तो ये पहला मामला क्यों हुआ आज पांच साल बाद?
संवेदनशीलता है, रुक जाइए, रुक जाइए। और अगर ममता जी ने इस पर इस तरह का आचरण किया तो उनकी संवेदनहीनता है। और सुन लीजिए, जिस प्रकार से आप बात कर रहे हैं, अगर अंतिम दिन तक भी मोदी जी प्रधानमंत्री हैं तो वो प्रधानमंत्री हैं। आपको ये किसी उस पर रिपोर्ट पे कहने का अधिकार नहीं है कि आप जाने वाले, मैं आपसे क्यों बात करूं। जो, जो वक्तव्य ममता बनर्जी के हैं वो शर्मनाक हैं।
ठीक बात है ये।
भारत का प्रधानमंत्री है वो एक अंतिम मिनट से भारत का प्रधानमंत्री है।
आ, आ, अंकुर राणे साहब आपके पास आता हूं। अंकुर जी, अंकुर जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
सर, इतनी सी डिबेट में एक बात बहुत क्लियर है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी अपने एग्रेशन में ये दिखाना चाह रहे हैं कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री जी हैं, जबकि उनको एहसास हो चुका है कि प्रधान बीजेपी 23 मई बीजेपी गई और 2019 में भाजपा का नाम हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी।
हम्म। <laughs> हाँ, हाँ।
तो इसलिए इनको ज्यादा उत्तेजित होने की आवश्यकता नहीं है। रहा सवाल आपने कहा कि प्रधान, माननीय प्रधानमंत्री जी, मैं तो हमेशा माननीय यूज करता हूं, वो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी एक ब्रांड है, हाँ ब्रांड है, उनका नाम ही रख दिया गया है जुमला ब्रांड। आप बताइए हमारे देश, प्रभात जी आप सब लोग वरिष्ठ हैं, सब लोग राजनीति और सबको बड़े पहले से वॉच कर रहे हैं, ये बताइए जब से आपने देखा राजनीति में ऐसा कौन सा प्रधानमंत्री हमारे देश का हुआ कि वो गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ जाके जनसभा कर रहा है। पहले जब सभाएं होती थी तो लिमिटेड सभा होती थी, लोगों में उत्सुकता रहता था कि हमारे देश का प्रधानमंत्री आज टीवी पे नजर आ रहा है, इसको हमें सुनना है। सारे काम छोड़ के प्रधानमंत्री को सुनने के लिए वो लोग बैठते थे। आज हमारे प्रधानमंत्री ने अपने को ब्रांड बनाने के लिए टीवी चैनल लॉन्च कर दिया है, टी शर्टें बट रही हैं, उसमें नमो ब्रांड लिख के आ रहा है। आप देखिए सारा काम बाकायदा एक पिक्चर बनाने की तरीके की स्थिति से किया जा रहा है कि साम दाम दंड भेद किसी तरीके से 2019 की बैतरणी पार कर ली जाए।
चलिए ठीक बात है। राणे साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे?
प्रभात जी, सबसे पहले तो हम शुरू करेंगे कि हमारी आँख, हमारा दृष्टि दोष है, ये भी पकड़ आया। कौन, किस व्यक्ति ने पकड़ा? जो बहुत दिन लंबे समय से मोतियाबिंद से प्रभावित है।
<laughs>
दूसरी बात ये आ रही है कि जब केरल में इसी तरह का आपदा हुई थी तो 700 करोड़ का एक रिलीफ फंड आया था बाहर से।
उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया, एक्सेप्ट ही नहीं किया गया।
रोक दिया गया। रोक दिया गया था।
दूसरी बात, ये सच है कि मोदी एक ब्रांड है। मोदी अब किसी व्यक्ति का नाम नहीं रह गया, मोदी अब किसी किसी की टाइटल नहीं रह गई। मोदी चार अलग अलग वर्ड हैं, M O D I, Modi, जिसका एम का फुल फॉर्म है मेन, ओ का फॉर्म फुल फॉर्म है ऑन, डी का फुल फॉर्म है डिस्ट्रक्टिंग, आई का फुल फॉर्म है India. Man on destroying India, ये ब्रांड है। अब आप देखा जाए इंस्टीट्यूशन कहते कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ। जब भ्रष्टाचार को शिष्टाचार की चाशनी में लपेट करके परोसोगे तो भ्रष्टाचार कैसे दिखेगा? अंधेरी ओशियारा रोड पे 2000 स्क्वायर मीटर जमीन आपने हेमा मालिनी जी को दिया पैंतीस रुपए स्क्वायर मीटर के हिसाब से। भ्रष्टाचार नहीं हो सकता ये कैसे भ्रष्टाचार हो जाएगा? आपको तो शिष्टाचार के चाशनी में लपेट के परोसा। आपके पीयूष गोयल जी हैं कि,
इसका कोई तथ्य हो तो दीजिए आप। आप जो दो, दो तीन पिछले डिबेटों में बता चुके हैं, पीयूष गोयल, हेमा मालिनी, इससे इससे इसका कोई इसका कोई वजूद नहीं बातों का।
कि, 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 कितने अरे तत् अभी गूगल कर लो यार,
कोई तथ्यात्मक बात करिए आप। गूगल गूगल हो तो आप जो हो तथ्यात्मक बात करिए।
आप आप गूगल कर लो ना, आप गूगल कर लीजिए ना, आप गूगल कर लीजिए ना, आप गूगल कर लीजिए ना, डांस कॉलेज के लिए मिला कि नहीं मिला?
आप हर बार यही बताते हैं। आप आप गूगल करके लाइए ना। हेमा मालिनी ज़मीन दिया, पीयूष गोयल को दिया, इन बातों कोई तथ्य नहीं। इन बात आ, आप जहाँ जहाँ चुनाव लड़ना वहाँ तो आप लड़ नहीं रहे हो।
आप गूगल कर लीजिए ना, डांस कॉलेज के लिए मिला कि नहीं मिला? नहीं नहीं, डांस कर लीजिए ना।
जहाँ आपको चुनाव डांस कॉलेज के लेकर दिया तो कौन सा पाप हो गया है?
अरे
अरे ये भ्रष्टाचार नहीं है,
ये भ्रष्टाचार है, ये
पैंतीस रुपए पर स्क्वायर
भ्रष्टाचार नहीं है।
भ्रष्टाचार है।
जहां दस लाख रुपए स्क्वायर
मीटर देंगे तो दिला दीजिए
अगर कोई
मीटर जमीन
भाई।
विद्यालय के लिए किसी को ज़मीन दी जा रही है, किसी को किसी को विद्यालय के लिए ज़मीन दी जा रही है, किसी को उद्योग धंधे के लिए ज़मीन दी जा रही है, किसी को इंडस्ट्री के लिए ज़मीन दी जा रही है, ये उनमें भ्रष्टाचार आप बोल रहे हैं।
उपलब्ध नहीं है तो फ्री में दे देते आप, फ्री में दे देते आप। अरे आप फ्री में दे देते, फ्री में दे देते, वो कमर्शियल स्कूल खुलना है,
शिवपाल जी ने खनिज घोटाले में बंटवारा कर लिया पार्टी
कमाल बिज़नेस कर
कमर्शियल स्कूल,
का, वो
रहे हैं।
कमर्शियल स्कूल, वो
भ्रष्टाचार आपको नहीं दिखता।
बिज़नेस बिज़नेस।
कमर्शियल कमर्शियल स्कूल है, कमर्शियल स्कूल है, कमर्शियल स्कूल है।
भतीजे के खिलाफ प्रत्याशी नहीं उतार रहे हो, वो भ्रष्टाचार नहीं दिखता। बहुत खिलाफ प्रत्याशी नहीं उतारोगे, भ्रष्टाचार नहीं दिखता। ले जाके पारिवारिक झगड़ा बढ़ा दिए आप राम गोपाल के खिलाफ।
और आप जब आपकी बात आपकी बात शांति से सुनी गई तो शांति से सुनने अनर्गल प्रलाप नहीं करते हम, अनर्गल प्रलाप नहीं करते, पब्लिक डोमेन में है।
नहीं, आप अलग प्रलाप कर रहे हैं, कोई तथ्य नहीं है आपके पास, तथ्य बातें कर रहे हैं आप। कौन से तथ्य है आपके पास? कौन से तथ्य है आप?
आपके चिल्लाने से सच्चाई छुप नहीं जाएगी।
नहीं, आपके आपके बार बार ये झूठ बोलने से कौन मान लेगा यहाँ पर?
किसने कह दिया झूठ बोलते हैं कि
अगर किसी विद्यालय को ज़मीन दी गई तो इसमें कौन सा भ्रष्टाचार आपने ढूंढ दिया?
विद्यालय को नहीं देगी
अरे
भ्रष्टाचार विद्यालय
वो बिज़नेस के
आप पैंतीस रुपए
को ज़मीन
लिए देगी।
स्क्वायर मीटर
देने में नहीं है।
अरे आप फ्री दे दिए, सरकार
जमीन मिलती है,
भ्रष्टाचार विद्या
हमारी है,
कैसे आप राजा
फ्री में आप दे दो,
हमारा एक
है?
रेट पे देंगे।
अच्छे उद्योग
आप फ्री में क्यों नहीं दे,
आप राजा है?
के दिया गया।
रुके भाई, आप फ्री में क्यों नहीं दे देते?
भ्रष्टाचार
भाई जो मांगा गया दिया गया।
नहीं, आप राजा थोड़े हैं।
आप फ्री में दे दीजिए ना।
आप पूछने वाले कौन है?
सर भ्रष्टाचार
आप आप जाइए पीआईएल करिए,
आम नागरिक है
भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार ज़मीन देने में नहीं है विद्यालय के लिए, भ्रष्टाचार अपने सांसद को ज़मीन देने के लिए है।
I am I am I am a person who deserve to
आप बात
हेमा मालिनी बात करेंगे सांसद
adult franchise,
बात कैसे लखनऊ में बात बात महाराष्ट्र कर रहे
है।
adult franchise.
हैं। अरे आप बात करिए ना यहाँ की जो कर
देश के
हम सारे
रहे हैं।
नागरिक हैं साहब,
जगह की बात करेंगे।
सारे जगह की बात कर
वो
हम देश के नागरिक हैं।
रहे हैं।
इंडिया में नहीं आता क्या?
अनर्गल बड़ा आप लेके चले आ रहे बात क्या हो रही, मुद्दे की हो रही, आप विषय को विषय भटका रहे हैं आप।
वो इंडिया में नहीं आता क्या? वो इंडिया में नहीं आता, वो इंडिया में नहीं आता।
भाई बात मुद्दे की हो रही, आप कहा जा रहे हैं?
मुंबई, मुंबई इंडिया में नहीं आता क्या?
मुंबई इंडिया नहीं आता। अरे भाई ज़मीन दी गई, अच्छे उद्देश्य के लिए दी गई ना।
आता है कि नहीं आता मुंबई इंडिया? म, है?
नहीं आता, नहीं आता।
चकला घर बनाने के लिए तो नहीं दी गई।
वो वही चल, वो आप, आप जानिए कैसे चकला
अरे शब्दों, सर शब्दों का इस्तेमाल
बात कर रहे हैं आप
आता, हम नहीं जानते,
आप नेशनल चैनल पे, नेशनल
विद्यालय बनाने की ज़मीन आपको आपको भ्रष्टाचार दिख
हम, हमें नहीं पता।
चैनल पे ऐसी भाषा के इस्तेमाल ना करें।
रहा है उसमें।
आप बोलिए, आगे बोलिए।
इस, इसके बाद जिस तरह के डेवलपमेंट के हम सीधी की सीधी बात के लेके आ रहे थे, जो आपने मुद्दे रखे थे कि वास्तव में डेवलपमेंट होगा कैसे। डेवलपमेंट के तरीके ये नहीं है। डॉक्टर अंबेडकर को उठा करके देख लीजिए, डॉक्टर लोहिया को उठा करके देख लीजिए, वो बार-बार इस बात की वकालत करते थे कि जब भी इंस्टीट्यूशन का प्राइवेटाइजेशन होगा, निजीकरण होगा, तो निश्चित तौर पे पूंजियां कुछ ही लोगों के हाथ में जाएगी, उससे देश प्रगति नहीं कर सकता है। आज यही हो रहा है। हमारे देश में एयर इंडिया का भट्ठा बिठा दिया गया, बीएसएनएल का भट्ठा बैठ गया है, ओएनजीसी का भट्ठा बैठ गया है। जो ओएनजीसी कंपनी रेलवे को सप्लाई करती थी डीजल, आज रिलायंस सप्लाई कर रहा है। जो
नहीं, ठीक बात है। मैं राणा साहब एक मिनट सुनिए,
सारे सांसद एक खानदान में होंगे। ब्लॉक प्रमुख इन्हीं खानदान से होगा, जिला पंचायत अध्यक्ष इन्हीं खानदान से होगा, विधायक इन्हीं खानदान से होगा।
देखिए विवेक जी, नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए, इतनी देर से हम भी, अरे एक मिनट सुनिए पहले, इतनी देर से हम लोग भी, हम भी सुन रहे हैं, अब थोड़ा सा हमको भी वक्ता दीर्घा की तरह आने दीजिए।
वो नहीं पूंजीवाद है। जी जी, आइए आइए, स्वागत।
और मेरा ये मानना है कि देखिए वो तो ठीक बात है कि अगर शिक्षा के दृष्टिकोण से या सामाजिक दृष्टिकोण से आप अगर ज़मीन अलॉट करते हैं, किसी को भी अलॉट करते हैं, तो उसका, उसकी अपनी एक, उसका एक दर है और उस हिसाब से एक सांकेतिक सिंबॉलिक दर फिक्स किया जाता है, वो बात नहीं है। और जो जन सरोकार के जो मुद्दे होते हैं उसमें वो एक ठीक है, हेमा मालिनी को आपने ज़मीन दी, वो एक अनियमितता के इस पे है, इसलिए कि वो पहले ये क्लियर होना चाहिए कि वो ज़मीन किस पर्पस से दी गई है, है कि नहीं, कि वो
प्रोफेशनल
आदरणीय प्रभात जी,
जो है
commerce, commercial dance college,
जब पर्पज दिया होगा तभी दिया होगा सरकार ने।
नहीं दिया होगा। हम
वो यहीं बैठ के दिया
ये
हम
commercial dance
इनको
होगा,
college,
सब लोग, एक मिनट सुनिए तो,
भ्रष्टाचार हर जगह दिखाई देता है, इनका
commercial dance
एक मिनट पहले सुनिए तो,
भी देख रहे
college.
हम सब लोग होगा वाले पे हैं, हेतु हेतु मध्यभूत।
विवेक जी को जानकारी करेंगे।
अच्छा मैं दूसरी बात पर आ रहा हूं, चलिए इसको छोड़ दीजिए, इसको इसको छोड़ दीजिए कि जैसे जैसे ये ये बताइए कि बहुत सारे मुद्दे आपने, अरे भाई मैं, अरे भाई मैं अपनी बात, आप, मैं अपनी बात कर रहा हूं, आप वो प्रसपा पर लगे हुए हैं, एक मिनट रुकिए तो।
कम से कम उनको ज़मीन पिकनिक स्पॉट बनाने के लिए तो नहीं दी गई होगी। जिस तरह से समाजवादी पार्टी सरकार में अपर्णा यादव काना ऊपर की ज़मीन दे दी गई, काहे के लिए दी गई थी?
मैं ये कह रहा हूं, जैसे आपने कहा कि ब्रांड है, देखिए ये ब्रांड जो है, विवेक जी तसल्ली से सुनिएगा, मैं कोई पॉलिटिकल पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूं, कि देखिए ब्रांड जो होता है, ब्रांड शब्द जो है वो वो डेमोक्रेटिक शब्दावली नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आपकी बात को मैं हमेशा सुनता हूँ। जी
आप इसको जो है इसको सोचिएगा आगे से जो आप कहेंगे ना कि मोदी एक ब्रांड है, तो कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं आप उनको डेमोक्रेसी के जो अवधारणा है उससे अलग करके ले जाते हैं, है कि नहीं? वो कोई जूता चप्पल थोड़ी है यार, वो कोई सामान थोड़ी है कि आप जो है ब्रांड ब्रांड करते हैं।
बहुत सही।
उससे क्या होता है ना कि देखिए जन नेता जो है वो जन नेता और जिसको आप स्टेट्समैन कहते हैं उसको अगर ब्रांड कह देंगे तो फिर आप उसको बाटा का ब्रांड कह दें या वो खादिम का जूता कह दें, वो एक अलग है। इसलिए ब्रांड ना कहें। मेरा ये मानना मानना है कि अगर वो आपने कहा कि रेस में आगे हैं, हम इससे असहमत भी नहीं है, हम ये कह रहे हैं कि वो रेस में आगे हैं, लेकिन बाकी जितने भी जन सरोकारों से जुड़े जुड़े हुए मुद्दे थे, आप एक नागरिक के दृष्टिकोण से भी सोचिए ना कि वो सारे मुद्दे, आप ये देखिए कि अभी खबरें लगातार आ रही हैं। आपने देखा है उस दिन, पता नहीं आप डिबेट में थे कि नहीं, उस दिन ये खबर भी आई थी कि बुंदेलखंड में पानी को लेकर मार हो रही है, हिंसा हो रही है।
सही।
आप ये बताइए कि पानी को लेकर हम जो है, हमारी चिंता कहाँ है? आप बोलिएगा, पहले मुझको
कितना गंभीर है।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
बोल लेने दीजिए। मुझको ये बताइए कि पानी को लेकर एक भी नेता, हुसोएवर में भी, मेरी बातचीत हम लोगों के डिबेट का कोई टारगेट एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, लेकिन चूंकि आप सत्ता में हैं इसलिए अपेक्षा सत्ता से होती है कि आप ये, हम जो बात कहते हैं उसमें सत्तर साल बनाम पांच साल भी नहीं है। हम बात ये कह रहे हैं कि पांच साल में, जैसे मान लीजिए कि हमको अगर एक दिन के लिए भी अगर IndiaWatch में अगर कोई अच्छा काम करने के लिए अगर शक्ति दे दी जाएगी तो हम to the best of my effort हम वो शक्ति लगा के काम करेंगे। आपने पांच साल में क्या किया इसके बारे में लोग पूछेंगे। पानी का जहां तक मसला है, आप पानी को लेकर आप नमामि गंगे और ये वो, ये जो ये देख रहे हैं, ये नमामि गंगे का पूरा एक दस्तावेज है। अभी जो है, अभी जो आठ से नौ का जो प्रोग्राम है ये नमामि गंगे पर पूरा है कि नमामि गंगे को लेकर किस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट ने पूरे फंड का तहस नहस कर दिया है। आपसे विवेक भाई आग्रह करेंगे और आप सब लोगों से कि आठ से नौ का ये प्रोग्राम जरूर देखिएगा कि ये जो है आ, ये हम लोग news मार्टम जो पोस्टमार्टम जो खबरों का है वो, और या हम लोग जो डिबेट कर रहे हैं, हम लोग जो बातचीत कर रहे हैं वो, ये सारी बातचीत जो है ये लोकतंत्र की हिफाजत के लिए है, है ना।
ज़रूर देखिए।
दास बाबू ध्यान दीजिएगा, चाहे कुछ कह रहे हैं वो थोड़ा सूचना कर दीजिएगा उधर, है ना। तो ये सारी बातें जो है ये डेमोक्रेसी की हिफाजत के लिए है विवेक जी। इसमें कोई पार्टी को लेकर, अब जैसे मान लीजिए कि हम उस पर आते हैं कि पित्रोदा ने जिस तरह का बयान दिया, भाई पित्रोदा ने होता है होता है होता है, भाई होता है होता है, क्या होता है भाई, दंगा इस तरह से कह देंगे होता है, तो आज आप रिएक्ट कर रहे हैं, लेकिन कल आप पर जब गुजरात दंगे की बात आती थी तो आपके नेता भी होता है होता है होता है करते थे। तो ये पैटर्न, मेरा आशय ये है, मैं जो हूं, मैं उस उम्र की दहलीज पर भी हूं जहां मेरी चिंता रहती है कि ये होता है होता है, ऐसे डेमोक्रेसी का क्या हो जाएगा भाई।
कि वो हमारे दृष्टिकोण में या किसी भी नागरिक के दृष्टिकोण में सिख मारा जाए, मुस्लिम मारा जाए, हिंदू मारा जाए, एक नागरिक मारा जाता है। आप ये सोचते कितनी पीड़ादायक बात है कि सिखों को, आप ये सोचिए कि हम, अगर मेरे सामने, विवेक जी आपको सही बता रहा हूं, मैं डिबेट को बहुत ही फॉर्मल तरीके से रखता भी नहीं कि अनुराग भाई, मैं वो जो तस्वीर देखता हूं कि किसी सिख को पकड़ के आपने पगड़ी खोल के और उसको झुलसा के मारा, तो मैं ये कहता हुआ एकदम अजीब तरह से पीड़ित हो जाता हूं कि कोई आदमी इस तरह से कर सकता है क्या?
जी।
तो ये जो ये पैथेटिक मतलब ये है, और उस पर कोई नेता कहता है होता है होता है। प्रितपाल जी मैं आपके पास हूं और मैं ये तकलीफ आपसे शेयर कर रहा हूं केवल, और मैं कोई राजनीतिक दल का व्यक्ति नहीं हूं कि आपके आपके दुखते रग पर हाथ रखूंगा और उससे मुझको वोट का फायदा मिलेगा। और मैं ये जो हूं आज जो है, आज news मार्टम में मैं सिखों वाला भी मसला उठाऊंगा और इस पर उठाऊंगा कि दंगे में जो लोग भी मारे गए, उन जो लोग मारे गए, चलिए वो एक इंसिडेंट अगर है, होता है होता है, तो उसके बाद जो बचता है उसके लिए आपने क्या किया भैया? उसके लिए पूरा पुलिंदा है। मैं आज बताऊंगा कि उसके लिए क्या होता है, जो जो बचता है वो कहीं का नहीं होता है। आप ये सोचिए कि कितना पैथेटिक कंट्री है ये, कि अगर ये, अगर मैं, I am very sorry to say Vivek भाई, लेकिन चूंकि सत्ता के तरफ से हैं आप, तो आप ही को इंगित करके कहूंगा कि मुझको लगता है कि ये जो बातें मैं कह पा रहा हूं, ये प्रभात रंजन दीन मेरा नाम है, इसलिए मैं कह पा रहा हूं। अगर मेरा कुतुबुद्दीन नाम होता तो मैं शायद ये बात नहीं कह पाता और मुझको कहा जाता कि मैं राष्ट्रद्रोही हूं।
बिल्कुल बहुत
ये पैथेटिक कंडीशन है कंट्री का। इसके बारे में हम सब लोगों को मिलकर बैठकर विचार करना होगा। ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से अलग, बियॉन्ड, उसको बॉर्डर को तोड़ के हम लोगों को आना होगा। प्रितपाल जी आपके पास हूं, आपका इस पर विचार सुनूंगा और इसमें हम सब लोग जो हैं वो, चूंकि आप एक पार्टी के का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और आप एक समुदाय का, एक एक धर्म का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, हम सब लोग आपके साथ खड़े हैं भाई। और मैं ये मानता हूं, और मैं, मेरा बहुत ही विनम्रता, मैं वो कहते हैं ना गुरु का नाम लेते हैं कान पकड़ते हैं, मैं अपने किए पर अपना कान खुद पकड़ता हूं, लेकिन हिंदी पत्रकारिता में सिखों के इशू पर जितना प्रभात रंजन दीन ने लिखा होगा शायद भारतवर्ष में किसी ने नहीं लिखा है। मैं ये अनुराग जी, मैं बहुत ही, वो कहते हैं कि I am very humbly to boast, humble to boast, मैं बहुत ही विनम्र हूं लेकिन बहुत ही आत्मविश्वास से कहता हूं ये
प्रभात जी, मैं
नहीं किया है इसलिए आप कह रहे हैं ना।
बहुत दुख का विषय है, बहुत दुख का विषय है ये,
प्रभात जी आपने ये बात जब ये कही, वो दृश्य मेरे सामने आ गया, मेरे आंख से आंसू निकल गए।
बहुत।
तो हालांकि मेरी बहुत कम छोटी उम्र रही थी उस समय, दस से ग्यारह वर्ष का रहा होगा उस समय।
जी।
सब पिक्चर एकदम आँख के सामने से गुजरती है। उस समय मैं गया एक शहर है बिहार के अंदर, वहीं मेरी पैदाइश से मैं वहीं पे रहता था। और मेरे सामने उस समय गुरु नानक बर्थडे था और गुरु नानक बर्थडे के उपलक्ष्य में प्रभात फेरियाँ निकाली जाती हैं। तो एक सज्जन के वहाँ सुबह प्रभात फेरी जानी थी, साढ़े चार बजे दंगे शुरू हो गए। ये हुआ कि सुबह पाँच बजे आपको पता होगा कि गुरुद्वारे में प्रभात फेरी निकाली जाती है। वो बेचारे अपनी गाड़ी में प्रसाद सुबह देने का लेके आ रहे थे और लोगों ने उनकी गाड़ी को पलट के वहाँ आग लगा दिया, जिसमें उनकी मृत्यु हो गई। वो सब बातें बहुत आग से गुजरती हैं। और ये 84 का ये जो जिन्न निकला और निकलने के बाद मंच से मोदी जी इस बात को कह रहे हैं और जो मैसी जी ने इस बात को कहा, मैं जी इसीलिए लगा रहा हूँ कि हमारी, हम इस देश में रहते हैं, हम हर लोगों को सम्मान देना चाहते हैं।
जी।
तो उन्होंने जिस जिम्मेवारी या गैर जिम्मेवारी से इन्होंने ये कह दिया कि होता है होता है। और दुख की सबसे बड़ी बात है कि मोदी जी अगर मंच से इस बात को कह रहे हैं तो मोदी जी को ये भी आकलन ले लेना चाहिए था कि इस पाँच साल के अंदर उन सिखों की कितनी पीड़ा का निवारण इन्होंने कर दिया। ये बात भी देश के सामने रखनी चाहिए थी। खाली दिल्ली के चुनाव और पंजाब के चुनाव को ध्यान में रख के इस भाषण में अपने फायदे के लिए इस बात को नहीं उठाना चाहिए था। ये पाँच साल तक इन्होंने इस सिखों के लिए किया क्या? एसआईटी आपको पता है 2014 2013 में ही सुप्रीम कोर्ट ने डंडा चला दिया था जब कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस ने उसको लिंगर ऑन किया, चलता रहा। 2014 में इन्होंने सज्जन सिंह को और टाइटलर को भी टिकट दे दी, जिसको बाद में जरनैल सिंह ने जूता मारा तो वो मामला बहुत उठने के बाद उन्होंने दो सीटें वापस ले ली और सिखों ने उसका बड़ा विरोध किया, तब उसकी दो सीटें वापस उन्होंने ले ली। 2014 में मोदी जी आगे पीएम बन गए। पीएम बनने के बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा, प्रशांत भूषण जी इस मुकदमे को देख रहे थे, जरनैल सिंह इसको फॉलो कर रहे थे, तब सुप्रीम कोर्ट के कहने दिशा निर्देश पे इन्होंने एसआईटी तो बैठा दी, मगर दुख की बात है इस पांच साल के अंदर उसको उसकी जांच कौन सा कौन सा बंदा करेगा, इसका इन्होंने उसको कोई निवारण नहीं किया। जो जग, सॉरी जो आ, क्या नाम उनका, जिनको अभी सजा हुई है उम्र कैद जिनको हुई है, सज्जन सिंह को, सॉरी हाँ हाँ
हाँ वही सज्जन दुर्जन मैं कहता हूँ
सज्जन कुमार को।
सज्जन जी को, सज्जन कुमार को जो, हाँ सज्जन कुमार ये चाय बेचा करते थे किसी समय में सर, 84 से 84 के टाइम में इनकी चाय की दुकान होती थी, छुटभैया नेता हुआ करते थे।
वो उनका नाम दुर्जन कुमार है। हाँ।
और उसी दौरान इन्होंने उस दंगे में अपनी भागीरता की और लोगों, जो महिला उस समय मौके पे थी उसी के बयान को जो निचली अदालत ने नहीं माना था कि इनकी आंख कमजोर हो गई है, ये पहचान नहीं पा रही है, उसी को पलट के उनको उम्र कैद में उनको पलटा गया, जिनको कहा गया इकतीस तारीख तक आप एकदम कानून के दायरे में आइए और जेल के अंदर जाइए। यही काम अगर पाँच साल पहले जो एसआईटी अगर बैठा दी जाती तो आज समझ लीजिए लाखों सिखों के जो दिल पे ये देश के अंदर दर्द है, जिस देश के लिए हम लोगों ने किया और करते आ रहे हैं, कर रहे हैं आज भी सर, आज की डेट में भी लंगर गुरुद्वारों में चलता है, इसी देश के लिए चलते हैं सर।
अरे आप लोगों से ज़्यादा कोई किसी ने किया ही नहीं है।
सर बॉर्डर पे हमारे ही साथी, अपने ही लोग मर रहे हैं वहाँ पे। हम लोग अपने देश की रक्षा के लिए हम हर जगह खड़े रहते हैं। अगर मैं आम आदमी पार्टी में भी हूँ तो एक पार्टी से हट के मैं, चूंकि सिख की आपने बात रखी, मैं इसलिए अपनी वेदना अंदर से निकाल रहा हूँ।
ठीक बात है प्रितपाल जी। जी।
हम लोग इसी देश के लिए जी रहे हैं।
और आप कनाडा में चले जाइए सर, वहाँ पे सांसद भी हमारे, मंत्री भी सरदार जी हैं। आप यूएसए चले जाइए, जो लीगल एडवाइजर या ट्रंप की, वो पंजाबी हैं। तो यानी विदेश में हम जाके इतना झंडा बुलंद करते हैं देश का, और देश के अंदर हमको न्याय ना मिले, छत्तीस साल जिस चीज़ को हो जाए और एक छोटा सा न्याय अगर मिल गया उस महिला के रहते हुए, आप उसको डंका पीट रहे हैं मंच के ऊपर, सर मानी चाहिए सर भाजपा सरकार को भी। भाजपा भी दागी है, 2002 भी तो इनके ऊपर दाग लगता है।
ठीक बात है ये ये एक प्रितपाल जी, ठीक बात है प्रितपाल जी, समय चूंकि तेजी से निकलता जा रहा है और आ,
तो आप अपने उन्नीस सौ चौरासी को कहते हो, 2002 को डिफाइन कैसे करेंगे? तो इसमें आपने किया, बहुत धन्यवाद है कि आपने इस बात और आगे रखते आ रहे हैं।
नहीं धन्यवाद हम लोगों की बातचीत और देखिए हम लोगों की चिंता बाहर तक पहुंचे और सही जगह तक पहुंचे।
कई बार आप कर चुके हैं, इसका बहुत एकदम एकदम पहुंचनी चाहिए पार्टी की।
और विवेक जी कुछ कहना चाह रहे हैं?
देखिए 2002 के जिस दंगे की बात करें, गोधरा कांड की प्रतिक्रिया की बात कर रहे हैं, उसमें हमारी सरकार नहीं शामिल थी। जिसकी बात ये करें उसमें पूरी कांग्रेस सरकार शामिल थी। राजीव गांधी का बयान है कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तो जमीन पे हलचल होती है।
फिर आप गलत कह रहे हैं सर, आपकी सरकार वहां पे थी, आपके सरकार के बीच में आया, आईएएस पीसीएस सब लोगों ने आपका नाम लिया।
और और सुन लीजिए, जो अभी बुंदेलखंड की आप बात कर रहे थे आदरणीय प्रभात जी, जब से बीजेपी की गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश में आई है, बुंदेलखंड का विषय विशेष रूप से हमारे यहाँ इसके लिए एक अलग मंत्री बनाए गए जो देख रहे हैं, डे बाय डे इसकी रिपोर्टिंग चल रही है, कैसे वहाँ पे पानी की समस्या सुधरे, कैसे वहाँ डेवलपमेंट हो। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश सरकार बुंदेलखंड को लेकर बड़ी सीरियस है।
चलिए आपकी बात मैं सुन लेता हूँ। और राणे साहब चूंकि समय देख रहे हैं कि उधर से इशारा हो रहा है, मैं बिल्कुल राणे साहब जल्दी से आप अपनी बात कह दें।
थर्टी सेकंड थर्टी सेकंड निश्चित तौर पे गंगा पुत्र नरेंद्र मोदी जी को और मर्यादा पुरुषोत्तम अमित शाह जी को नमन करते हुए और आज की आज की जो आपकी बैठक है, हमारी जो चिंता है, निश्चित तौर पे सरकार के लिए चिता अवश्य सजाएगी। बस इसी के साथ हम अपनी बात कर खत्म करें।
चलिए खैर ठीक है, आपने पूर्णाहुति भी आप <laughs> आपने जो है विवेक जी को फिर से प्रवोक कर दिया है कुछ कहने के लिए। ले
चिंता चिता होती है, इससे कहीं ज्यादा चिंता ना करें, जो चिता
हाँ बिल्कुल ठीक बात है।
मात्रा मात्रा का फर्क है।
और चलिए कोई बात नहीं है, आ, सब लोगों के लिए चिंता चिताई के बराबर होती है और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है। और लेकिन ये है कि हम सब लोग जो अपने हम लोगों से जुड़े हुए मसले हैं, इसलिए कि हम सब लोग जनता दीर्घा में शामिल हैं, आम जनता हैं, आज किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्रवक्ता हैं और किसी सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता हैं तो हम खुद को सत्ता न समझें, हम समझें कि हम सरोकार से जुड़े हुए लोग हैं और हमारे लिए सबसे ज़रूरी है ये बातें। आज के लिए इतना ही, कल फिर किसी गंभीर विषय पर बातचीत करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।